असलाम वालेकुम आई टू फैमली कैसे हैं आप सब तो यह वीडियो वहीं से स्टार्ट करें जहां से मैंने साधी वाली वीडियो एंड की थी तो यह वीडियो मुझे पहले ही डालने थी लेकिन कुछ कामों के वज़े से विजी होगी थी तो वीडियो शेयर नहीं कर पाई लेकिन अब मैं कर रही हों तो यहाँ पर जो हम लोग बना रहे हैं अपने इस्टाग्राम कले रील और कुछ पोडो वगएरा किले कर रहें ।ो वही मैंने सच प्यालोक्राफ बना रहे हैं और पिर चलते हैं घर कि भाई कर दो कर दो तो अभी रात के बज़रे हैं साड़े बारा और हम लोग ब्एटे हुए Sapp बाहर आख जलाकर यार पास घर नहीं है किया हमारे पास घर नहीं है हमारे पास घर नहीं है सिलुए रोड पे बयटे है दो हम लोग जो हुए नशाधी में से सायद ग्यारा वजे लोट आये थे हमें एक घ्ट हो गया है मतलम में ताइम नहीं देखा था लेकिन एक घ्ट हो गया है मैं तो बस अभी चेंजमेंच करके हम लोग बाते बाते कर रहे हैं और यह चले गए हैं घर हम लोग यहीं रुख गए हैं बैसे हमारा रुकनेया कोई प्लान रहती है क्योंकि बच्चों कल चुटी भी है सटड़ेगी कल पीटीम है तो इस वज़े से उनकी चुटी होती तो यह लोग उटते नहीं लेट उटेंगे फिर मैं इनका इंतिजार करूंगी इनाय प्लास्टिक है वह बिर यह लेट उठेंगे फिर इनको नास्ता कराओ घर का भी काम तो फिर मतलब वही मुझे 11 बारा बच जाते तो इस वज़े से फिर गुलपसा कहने लगी कि तुम फिर घर के काम में लगी रहोगी फिर लेट आओगी फिर सारी चीज़े लेट होगी तो इससे अच्छा है यहीं पर रुक जब चुटी है तो बच्चों को स्कूल तो तुम्हें भेज नहीं नहीं है तो मैंने का हाट सई के लिए इन्नों कोई भी जल सकता इससे प्लास्टिक से पता नजर रही हो तेरी तुझे नजर लग गया सभी अक्सरा वेसे भी बोल रही थी कि मुझे नजर लग गई है सब लोग मुझे देख रहे थे कि अक्सरा और दोनों दूला भाई साले चले गए हैं और हम लोग नहीं पर रुग गए हैं तो मैं अभी वीडियो श्टार्ट नहीं करती लेकिन मुझे एक कॉमेंट का रिप्लाइज देना था क्योंकि उस पर मुझे हसी आ रही थी तो कल जो मैंने मुझे वीडियो सूट की थी और आज आप लुसा सेयर की है तो उस वाली वीडियो मेंने फिल्टर लगाया है तो इस ते मैंने पहले कई बार फिल्टर लगा के मतलब जो आजकल सैमसंग के मॉवाइल ने फिल्टर आ दे लगे हैं नए नए पहले नहीं रहते थे लेकिन अभी आने लगे हैं तो मुझे कभ वीडियो सुट कि और फिर मैंने वीडियो में डाल दी तो उसमें अलग से ही दिखाई दे रहा है कि वह फिल्टर है आप लोगों ने कभी देखा होगा मैं बैसे मेकप बिल्कुल भी नहीं करते हूं चाहे मैं कहीं पर भी जाओं बस साधी में साधीयों में जाती हैं जो त मैं घर में बैटी हूं और मैं इतना हैवी मेकप करूंगी और फिर मेकप में फिल्टर में बहुत अंतर होता है वह अलग से ही दिखाई दे जाता है जैसे कि अभी है अभी मेकप है तो यह अलग से नज़रा रहा है और जो फिल्टर वारा रहता है वह बिल्कुल अलग है त तो उसमें सिस्टर है हो बोल रही है कि आप साफ जोत बोल रही है और नहीं बोला तो मुझे याद नहीं है क्योंकि यूसमें नहीं तो अलग दिखाई दे रहा है जुट बोलनी वाया दी बात कि हमें फिलिटर को मेक अप में ज़ोड़ी नो बोल सकती हूं और मेयकप में बहुत अंतर होता है और उनको पता ने क्यों यह लग रहा है, और पर अलग से चीज पर हसी आ रही हो फिर मैं उसमें एक तरफ बाली पेने हूं एक तरफ लॉंग पेने हूं तो ऐसा थोड़ी नहों सकता है मैं बाली भी पेने हूं लॉंग भी पेने हूं पागल बागल हूं तो यही था मुझे उस चीज पर हसी आ रही थी तो मैंने सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए फिलाल जिसने भी कहा तो उनको अपना रिप्लाइब मिल गया हुगा मैंने उसमें जूट नहीं बोला है क्योंकि मुझे नहीं लगा था कि आप लोग उसको जूट समझोगे सच सम मैं भी अक्सरा जा रहे हैं तीन महीने वाली ट्रेनिंग रहती है जिसमें बेसिक चीज़ें चाहिए तो उसमें सीखने जा रहे हैं और जब यह वाले सको हो जाएगा ना फिर हम उसको ट्राइविट वाला भी सिखाएंगे क्योंकि उसको इसमें रूची है और पढ़ाई ह और उसके बाद वह खुद नहीं जाती है हमने उससे बोला है कि आगे पढ़ ले तो जरूरी नहीं होता है कि हर बच्चा जो है ना जादा ही पढ़े किसी बच्चे की रूची किसी और चीज में चली जाती है तो उसकी रूची पालर वगिरा में तो इसलिए बूर नहीं जा तो ऐसी बात नहीं है भले हमने प्रोपर फूरी पढ़ाई नहीं किये लेकिन हम पढ़ने गए है ठीक है हमारी एक्सरा एट तक पढ़ी है जी साने टैंथ किया है मैंने ट्वेल किया है और गुलफ साने हमारी ने कॉलिज किया है आर येन हमारा मतरसी में पढ़ी रहा है त तो फिर मेरा पढ़ाई के तरफ से मन अट गया था फिर यह था किसलाई कर रहा है ममी के साथ घर का काम समाल है क्योंकि भेन बाई वगरा थे चोटे ममी अकेली थी काम करने वाली तो इस चक्रव मैंने छोड़ दी थी और मेरा मन भी नहीं था फिर पढ़ाई करने का आगे और ऐसे ही अक्सरा करा तो यह था ठीक कोई जूटनी बोलता और अजकल के जमाने में कोई भी अनपढ़ नहीं होता है सबी लोग पढ़ने जाते सबके माबाब पढ़ाते हैं बच्चों को फिर बच्ची के ऊपर होता है वो कितना पढ़ेगा बच्पन से तो वह स्कूल जरू सबक्तिन इस आब भी ति तो यहां से मैंने थर्ड क्लास के पढ़ा 1997 से कहता और यहां से मैंने थरड क्लास की पढ़ा यहां कि तो यह है तो आप हमें पढ़ने बोल सकते होँ आप समझते हो ठीक गई बात नहीं है क्योंकि सबי Is اपनी अपनी सोच होती है अपना तरीका होता बोल लूर है क्यूंकि यहां हमारा कोई जोर जव जोर चलनें सकता है किसी के बोल पे कि कोन क्या बोले ठीक है वही वाली बात JEFFाहिए आप बोलोगे कि सोसल मीडिया पे तो आपको यह चीज़ सुननी पड़ेंगे ठीक है आप बोलने वाले हैं तो हम भी जवाब देने वाले हैं क्योंकि अगर आप बोल सकती हैं कमेंट कर सकते हैं तो हम भी उसका रिप्लाइ कर सकते हैं अगर हम उसका मेंट का रिप्लाइ करना चाहते है तो तो इन comment का reply मैं करना चाहती थी तो इसलिए मैं सुझार करना चाहिए क्योंकि कुछ comment latest होते हैं जिनका reply करनہ मुझे जरूरी नहीं लगता है लेकिन या पर बात मेरिं बहूरी भाईयों की थी उनकी पडाई की थी तो इस चीज़ कि इसी वीडियो को स्टार्ट करेंगे और गुलफसा की ब्लोग pedir कलिए कमेंट के विथे क्रिक बेटी थे तो गुलफसा ने ब्लोगेंग बंद कर दिए कि वो उसने क्यूं करी है क्योंकि इसी हीट कमेंट के वजी से करी तो कुछ को कमेंटेना सही नहीं आते हमें भी नहीं आते हैं तो कोई कोई तो यह सोता है सूच लेता है ठीक है तो गुलफसा ने जो है ना मतलब इसलिए अपना ब्लॉग के चैनल बंद कर दिया तो उसने का कि मुझे नहीं करना यह ब्लॉगिंग बगेरा तो बस चलिए इस वीडियो के इंपर प्रक्ने आला झा थाएंग